सहायक प्राध्यापक परीक्षा 2017 हिंदी की अंतिम उत्तर कुंजी। हिंदी की लिपि कहलाती है देवनागरी। बघेली बोली का क्षेत्र है रीवा। रामचरितमानस लिखी गई है अवधी। कविकुल कल्पतरु किसकी रचना है? चिंतामणि त्रिपाठी। सूरसागर किस भाषा में लिखा गया है? ब्रज। बिहारी किस काल के कवि हैं? रीतिकाल। कबीर की भाषा कहलाती है सधुक्कड़ी। रैदास का दूसरा नाम है रविदास। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार भक्तिकाल का समय है संवत 1375 से 1700। कबीर को प्रवर्तक माना जाता है निर्गुण संप्रदाय। जायसी किस परंपरा के कवि हैं? प्रेमाख्यान परंपरा। द्विजदेव किस परंपरा के कवि हैं? रीतिमुक्त। मधुमालती किसकी रचना है? मंझन। दोहा कोश किसकी रचना है? सरहपाद। आदिकाल को वीरगाथा काल किसने कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। गोरखबानी का संपादन किया है डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल। नंद ब्रज लीजय ठोंकी बजाय पंक्ति किस कवि की है? सूरदास। सिद्ध साहित्य में सिद्धों की संख्या कितनी मानी गई है? चौरासी। बघेली बोली का संबंध हिंदी की बोलियों के किस वर्ग से है? पूर्वी हिंदी। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है? शंकराचार्य। आलवार संतों की संख्या कितनी मानी गई है? बारह। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये पंक्तियां किसने लिखी है? रैदास। गुरु ग्रंथ साहब में किस कवि की रचनाएं संकलित हैं? कबीर। कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? तुलसीदास। सुदामा चरित किसकी रचना है? नरोत्तम दास। सखी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? स्वामी हरिदास। हिंदी पुनर्जागरण काल किसे कहा जाता है? भारतेंदु युग। भारत भारती किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त। महादेवी वर्मा को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? यामा। असाध्य वीणा किसकी रचना है? अज्ञेय। ब्रह्म राक्षस किसकी कविता है? मुक्तिबोध। सुकुल की बीबी किसकी रचना है? निराला। तार सप्तक के संपादक कौन हैं? अज्ञेय। कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? पंद्रह। निर्मला किसका उपन्यास है? प्रेमचंद। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा है? परीक्षा गुरु। अंधा युग किसकी रचना है? धर्मवीर भारती। अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? महादेवी वर्मा। विशाल भारत के संपादक थे पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी। छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, यह किसने कहा है? नगेंद्र। मैं नीर भरी दुख की बदरी किसकी पंक्ति है? महादेवी वर्मा। सतपुड़ा के घने जंगल किसकी रचना है? भवानी प्रसाद मिश्र। एक भारतीय आत्मा कहा जाता है माखनलाल चतुर्वेदी।
ताई कहानी के लेखक हैं विश्वंभर नाथ शर्मा। परिंदे कहानी किसने लिखी है? निर्मल वर्मा। पूस की रात कहानी के लेखक हैं प्रेमचंद। गोबर प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? गोदान। फोर्ट विलियम कॉलेज से किस लेखक का संबंध रहा है? सदल मिश्र। भारत दुर्दशा किसकी रचना है? भारतेंदु। निपुणिका आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास की स्त्री पात्र है? बाणभट्ट की आत्मकथा। परति परिकथा किसकी रचना है? फणीश्वर नाथ रेणु। वाक्यम रसात्मकम काव्यम कथन किस आचार्य का है? आचार्य विश्वनाथ। उदात्तता का सिद्धांत किसने दिया? लांजाइनस। इलियट ने कौन सा सिद्धांत दिया? निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत। भाग्यवती उपन्यास के लेखक कौन हैं? श्रद्धाराम। सितारे हिंद किस लेखक का उपाधि नाम था? राजा शिव प्रसाद सिंह। फूल नहीं रंग बोलते हैं किसका काव्य संग्रह है? केदारनाथ अग्रवाल। जाह्नवी कहानी के लेखक कौन हैं? जैनेन्द्र कुमार। आधा गांव उपन्यास के लेखक का नाम बताइए। राही मासूम रजा। हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा है? उदंत मार्तंड। आषाढ़ का एक दिन किस लेखक की नाट्यकृति है? मोहन राकेश। प्रताप नारायण मिश्र ने किस पत्रिका का संपादन किया है? ब्राह्मण। अर्धकथानक किसकी आत्मकथा है? यह क्वेश्चन डिलीट किया गया है। सदाचार का ताबीज किसकी रचना है? हरिशंकर परसाई। जागो फिर एक बार कविता के रचनाकार कौन है? निराला। नवीन किस कवि का उपनाम है? बालकृष्ण शर्मा। नाचियो बहुत गोपाल किसका उपन्यास है? अमृतलाल नागर। शतरंज के खिलाड़ी किसकी रचना है? प्रेमचंद। प्रेमचंद का अपूर्ण उपन्यास है मंगलसूत्र। किस साहित्यकार का संबंध मध्य प्रदेश से है? भवानी प्रसाद मिश्र। दूसरा सप्तक किस वर्ष प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन। परमात्मा का कुत्ता किसकी रचना है? मोहन राकेश। ब्राह्मण ना तो किसी के राज्य में रहता है और ना ही किसी के अन्न पर पलता है, यह कथन जयशंकर प्रसाद के किस नाटक से लिया गया है? चंद्रगुप्त। रसिक प्रिया किसकी रचना है? केशवदास। जूठन के लेखक कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि। चाक उपन्यास की लेखिका कौन है? मैत्रेयी पुष्पा। कही ईसुरी फाग किसकी रचना है? मैत्रेयी पुष्पा। नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। आठवां सर्ग किसका नाटक है? सुरेंद्र वर्मा। साक्षात्कार पत्रिका कहाँ से निकलती है? भोपाल। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? महावीर प्रसाद द्विवेदी। सर्वप्रथम मिथक शब्द का प्रयोग किस आचार्य ने किया? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठिठुरता हुआ गणतंत्र किसकी रचना है? हरिशंकर परसाई।
निज भाषा उन्नति अह सब उन्नति को मूल किसकी काव्य पंक्ति है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। कलम का सिपाही किसकी रचना है? अमृत राय। क्या भूलूं क्या याद करूं मैं किस रचनाकार की आत्मकथा है? हरिवंश राय बच्चन। कवि वचन सुधा पत्रिका का प्रकाशन किसने शुरू किया? भारतेंदु हरिश्चंद्र। Hindi प्रदीप के संपादक कौन थे? बालकृष्ण भट्ट। त्वद्वेषो शब्दार्थो सगुणावनलंकृतिः पुनः क्वापि किसका कथन है? मम्मट। काव्य हेतु कितने प्रकार के हैं? तीन। चित्र तुरंग न्याय पर किस आचार्य का सिद्धांत आधारित है? शंकुक। अनुभाव के कितने रूप माने गए हैं? चार। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव है रति। रीतिरात्मा काव्यस्य किसका कथन है? वामन। शब्दार्थो सहितो काव्यम किसका कथन है? भामह। काव्य शोभाकारान धर्मान अलंकारान प्रक्षते किसका कथन है? दंडी। रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम किसका कथन है? पंडित राज जगन्नाथ। तुलसी के प्रामाणिक ग्रंथों की संख्या कितनी है? बारह। प्रेम वाटिका किसकी रचना है? रसखान। केशवदास का अलंकार पर आधारित ग्रंथ है कविप्रिया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि से रीतिकाल का आरंभ माना है? चिंतामणि त्रिपाठी। कौन सी काव्यकृति घनानंद की नहीं है? श्रृंगार शिक्षा। अणिमा किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नीरजा के रचनाकार हैं महादेवी वर्मा। युग की गंगा किसकी रचना है? केदारनाथ अग्रवाल। आत्महत्या के विरुद्ध किसकी रचना है? रघुवीर सहाय। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंध संग्रह के लेखक का नाम बताइए। विद्यानिवास मिश्र। आधे अधूरे नाटक के प्रमुख स्त्री पात्र का नाम क्या है? सावित्री। अमृतलाल नागर ने अपने किस उपन्यास में दहेज की समस्या की ओर संकेत किया है? अग्निगर्भा। इनमें से कौन सा हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास नहीं है? सत्याग्रह। भारतेंदु के अनुसार Hindi का पहला मौलिक नाटक कौन सा है? नहुस। इनमें से कौन सा नाटक भारतेंदु का नहीं है? मयंक मंजरी। सद्यः परनिर्वृत्ते कांता अस्मित तयोपदेशयुजे किसका कथन है? मम्मट। उत्पत्तिवाद किस आचार्य का सिद्धांत है? भट्ट लोल्लट। आचार्य आनंदवर्धन किस संप्रदाय के आचार्य माने जाते हैं? ध्वनि। आचार्य शंकुक किस मत के प्रवर्तक माने जाते हैं? अनुमितवाद। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हैं क्रोचे। किस पाश्चात्य आलोचक ने हमारी मूल्यांकन संबंधी धारणाओं का संबंध मानसिक उद्वेगों से माना है? आई ए रिचर्ड। नई कविता और अस्तित्ववाद के लेखक कौन है? रामविलास शर्मा। पश्चिमी Hindi की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? शौरसेनी।
राधा कृष्ण के प्रेम को लेकर कृष्ण भक्ति की जो काव्यधारा चली उसमें लीला पक्ष अर्थात बाह्यार्थ विधान की प्रधानता रही है। यह कथन हिंदी साहित्य के किस इतिहासकार का है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। मेरी भव बाधा हरो दोहा निम्न में से किस कवि का है? बिहारी। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई किसका पद है? मीराबाई। कौन सी विद्यापति की रचना नहीं है? गीत गोविंद। निम्नलिखित में से कौन संत कवि नहीं है? श्रीधर पाठक। निम्नलिखित कवियों में से अष्टछाप का कवि कौन नहीं है? रैदास। बीसल देव रासो के रचनाकार कौन थे? नरपतिनाल। पद्मावत में उल्लिखित राजा रत्नसेन कहाँ के राजा थे? चित्तौड़गढ़। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार निम्नांकित में से कौन सी रचना तुलसीदास की है? बरवै रामायण। सूरदास कृष्ण भक्ति के किस संप्रदाय में दीक्षित थे? वल्लभ संप्रदाय। सुजान हित कृपाकंद वियोग बेल किस कवि की रचनाएं हैं? घनानंद। मध्वाचार्य का मत कौन सा है? द्वैतवाद। संतन को कहा सीकरी सो काम, आवत जात पन हिया टूटी बिसर गयो हरिनाम किसका कथन है? कुंभनदास। राजा जयसिंह के दरबारी कवि कौन थे? बिहारी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने छायावाद के किस कवि मधुमयी प्रतिभा और जागरूकता भावुकता का कवि कहा है? प्रसाद। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं नामक पुष्प की अभिलाषा कविता किस कवि की रचना है? माखनलाल चतुर्वेदी। कवि वचन सुधा और बाला बोधिनी के संपादक कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र। परिमल किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। केदारनाथ अग्रवाल किस काव्यधारा के कवि हैं? प्रगतिवाद। आत्मजयी किसकी कृति है? कुंवर नारायण। कौन सा काव्य संग्रह सुमित्रा नंदन पंत का नहीं है? अनामिका। निम्नलिखित में से कौन सा विशुद्ध राष्ट्रीय भावधारा का कवि नहीं है? नागार्जुन। दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला किस कवि की पंक्तियां हैं? हरिऔध। प्रथम रश्मि का आना रंगीली तूने कैसे पहचाना किस कवि की पंक्तियां हैं? सुमित्रा नंदन पंत। राग दरबारी किस विधा की रचना है? उपन्यास। एक घूंट किसका लिखा हुआ एकांकी है? जयशंकर प्रसाद। साहित्यालोचन किसका लिखा हुआ समीक्षात्मक ग्रंथ है? श्याम सुंदर दास। जीप पर सवार इल्लियाँ किसकी हास्य व्यंग्य रचना है? शरद जोशी। ठेठ हिंदी का ठाठ किस विधा की कृति है? उपन्यास। शेखर एक जीवनी कैसा उपन्यास है? मनोविश्लेषणवादी। उषा प्रियंवदा की वापसी किस विधा की रचना है? कहानी। अरे या यावर रहेगा याद अज्ञेय की किस विधा की रचना है? यात्रा वृत्तांत। कौन सा उपन्यास नरेश मेहता का नहीं है? अनदेखे अनजान पुल।
काव्यादर्श का रचनाकार कौन है? दांडी। प्राकृत पैंगलम किस शास्त्र का ग्रंथ है? छंदशास्त्र। कीर्तिलता की भाषा क्या है? अवहट्ट। उलट बांसिया किसने लिखी है? कबीर। ग्वाल कवि किस काल के कवि हैं? रीतिकाल। आलम घनानंद बोधा ठाकुर किस काव्यधारा के कवि हैं? रीतिमुक्त। ऐसे जो मैं जानतो कि जय है तू विषय के संग, ए रे मन मोरो हाथ पाए तेरो तोरतो, किसका कथन है? देव। Hindi साहित्य के संदर्भ में गारसा दातासी का किस रूप में उल्लेख किया जाता है? इतिहासकार। लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। उनका सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है। इन पंक्तियों के लेखक हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा है, मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है, किसकी रचना है? धूमिल। जी हाँ हुजूर मैं गीत बेचता हूँ, किसकी पंक्तियाँ हैं? भवानी प्रसाद मिश्र। आदिकाल और भक्तिकाल के बीच एक स्वर्णिम कड़ी किसे कहा गया है? विद्यापति। साहित्य में नवजागरण का सूर्योदय करने वाले साहित्यकार कौन हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र। भाषा पत्रिका कहाँ प्रकाशित होती है? केंद्रीय Hindi निदेशालय, नई दिल्ली। इनमें से कौन छायावाद का कवि नहीं है? मैथिली शरण गुप्त। कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? युगांत। सूरज का सातवां घोड़ा किसकी रचना है? धर्मवीर भारती। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रामचरितमानस की रचना कितने समय में पूरी की? दो वर्ष सात माह। निराला की किस रचना में प्रबंधात्मकता है? तुलसीदास। निम्न पंक्तियों की गणना किस काव्य में होती है? मेरे प्रियतम को भाता है तम के पर्दे में आना। रहस्यवाद। ना जाने लुढ़क ओस में कौन खींच लेता मेरे दृगमौन पंक्ति की किस कविता की पंक्ति है? मौन निमंत्रण। नरोत्तम दास की प्रसिद्ध रचना का नाम क्या है? सुदामा चरित। प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास किसान जीवन से संबंधित नहीं है? कायाकल्प। निम्नलिखित में से प्रेमचंद की परंपरा का उपन्यासकार कौन है? यशपाल। अमृतलाल नागर के निम्न उपन्यासों में से कौन सा जीवनी आधारित नहीं है? सुहाग के नुपुर। आपका बंटी उपन्यास की लेखिका कौन है? मन्नू भंडारी। कौन सा रचनाकार नई कहानी आंदोलन में शामिल नहीं है? मार्कंडेय। महत्वाकांक्षा का मोती निष्ठुरता की सीपी में पलता है, यह प्रसाद के किस नाटक का कथन है? चंद्रगुप्त।
कौन रसवादी आलोचक कहे जाते हैं? नगेंद्र। विचार और वितर्क किसका निबंध संग्रह है? पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी। कौन सा निबंध संग्रह डॉक्टर नगेंद्र का नहीं है? विचार के क्षण। डॉक्टर रामविलास शर्मा किस विचारधारा के आलोचक हैं? मार्क्सवादी। कौन सा उपन्यास हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? वयम रक्षामः। महाभोज मन्नू भंडारी का कैसा उपन्यास है? राजनीतिक। रुकोगी नहीं राधिका की उपन्यासकार कौन है? उषा प्रियंवदा। सिक्का बदल गया किसकी कहानी है? कृष्णा सोबती। ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन सर्वाधिक प्रसिद्ध है? जयशंकर प्रसाद। लहरों के राजहंस किसका नाटक है? मोहन राकेश। कौन सी आत्मकथा हरिवंश राय बच्चन की नहीं है? सहचर है समय। भक्तमाल के रचयिता हैं नाभादास। काव्य को जीवन की आलोचना किसने कहा है? मैथ्यू अर्नाल्ड। कला कला के लिए सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? क्रोचे। किसके अनुसार काव्य का प्रमुख प्रयोजन आनंद प्रदान करना है? इलियट। किस आचार्य ने वर्ण सौंदर्य को सभी अलंकारों से बढ़कर माना है? भामह। सूरदास ने अपनी किस कृति के अंत के पद में अपनी वंश परंपरा का परिचय दिया है? साहित्य लहरी। सरस्वती कंठाभरण किस रचनाकार का ग्रंथ है? भोज। रामकथा सुंदर करतारी संशय विहग उड़ावन हारी, इस पंक्ति में कौन सा छंद है? चौपाई।